गुड मॉनिंग दोस्तों मेर नाम संदीर कुमार एड़ी फ्रम इंजीनियस कॉंपेटिटिव ट्रेनिंग अकाडमी जिसे कि हमने डिसकस किया है पार्ट ट्वल तक अब हम पार्ट तर्टीन डिसकस करेंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों आलडी हमने अप्टू 360 कुशंस तक डिसकस किये हैं अभी अगला हम देख लेंगे दे रेड पिग्मेंट एंतोसाइनिन इस प्रेजेंट इन बहुती इंपॉर्टेंट है दोस्तों जो लाल कलर में पिग्मेंट होता है उसको हम एंतोसाइनिन कहते हैं नॉमली आप लोग जो एंतोसाइनिन है एक रेड पॉपल और ब्लू और फ्रूट्स और वेजटेबल्स के अंदर आप देख सकते हो जितने भी फल और वेजटेबल्स होते हैं इनके अंदर आप देख सकते हो एंतोसाइनिन और यह लाल कलर हो जाते हैं और पॉपल हो जाते हैं जो पत्ते हैं और यहां पे माइटो का कंट्रिया है जिसको हम powerhouses of the cell कहते हैं बाकी वैक्योल जो है एक किसम का membrane है दोस्तो membrane bound cell organally in animal cells vacuoles are generally small and help secret waste products बहुत ही important है दोस्तो यहाँ पर जो folium है normally translocation of food इसके अंदर होता है और transpiration of water जो है xylem के अंदर होता है दोस्तो यह काफी important है आप देख लीजिएगा अगला हम देखेंगे frogs के अंदर कितने chambers होते हैं उनकी heart में अगर अपनी heart की देखा जाए कम से कम हमारा 4 chamber होते हैं दो ventricle दो auricle होते हैं दोस्तो पर frog के अंदर जो की mendic के अंदर आपको पता होना ज़रूरी है तीन होते हैं दोस्तो नॉमली reptiles के अंदर तीन ही होते हैं पर crocodile के अंदर आप चार देखने को मिलेगा और जो human heart है उसका जो कवर होता है human heart को एक layer होती है जिसको हम pericardium कहते हैं और नॉमली त्री चांबर हाट जो की mendic lizard जो reptiles होते हैं उनके अंदर होते हैं पर crocodile भी एक reptile पर उनके अंदर चार चांबर होते हैं दोस्तों बहुत ही important है अगला नॉमली कोई भी वोल्टाइक सेल है जिसके अंदर electrolyte का इस्तमाल करते हैं वो क्या है dilute nitric acid नाइट्रिक आसिड यानी है चन नोतरी होता है जिसका chemical formula यह dilute form में आपको देखने को मिलेगा इन्विच सिटी आफ इंडिया वास फर्स अंडर्रोंड metrorail service introduced ऐसे कौन से शहर है जहाँ पर सबसे पहला इंडिया में underground metrorail service को introduced किया गया है जो है कोलकता है दोस्तों और ये 1984 में तक्रिबन 27.22 km with 24 stations established किया है देखिए दोस्तों कितनी मेनत करनी पड़ती है रात 9 बज़ रहा है साड़े 9 बज़ रहा है तब भी हम आप लोगों के लिए इतनी अच्छी वीडियो डालना पड़ता है माफ कर दीजेगा ये तो इंसान की खुदरत की है name the process of release of energy from food in the absence of oxygen by certain bacteria नॉमली हम लोग जानते हैं absence of oxygen सुनते ही आपको याद आनी जाए आने जाए अनेरबिक respiration अनेरबिक respiration होता है जहां पे oxygen का इस्तेमाल करते हैं बाकी यहां पे ऐसा कौन सा process है release of energy from food in the absence of oxygen by certain bacteria जो की अनेरबिक respiration यह जो अनेरबिक respiration है हम लोग नॉमली जो फंगी है mushrooms वहां पे आप देख सकते हो यह जितना भी microscopic organisms like yeast obtained energy by anaerobic respiration only अगरा देखिए inhalation जो की breathing आप जानते हैं which are the following is not formed during fermentation fermentation के दोरान कौन सा फार्म नहीं होता है बाकी आप यहां देख सकते हैं ethyl alcohol hydrogen gas lactic acid ethanol carbon dioxide यह सब फार्म होते हैं पर acetic acid fermentation process में नहीं फार्म होता है इसी acetic acid अगर आप देखें तो आप याद रखिएगा जो acetic acid होता है normally vinegar के इंदर आपको देखने को मिलेगा बहुत ही important है दोस्तो the process of rusting of iron iron जमता है न जब iron जमता है तो क्या होता है तो उसका वज़न बढ़ जाता है वो एकदम oxidation process होता है इसको कहते हैं oxidation process और बाकी यहां पर absorption क्या होता है is where a liquid is something like a sponge, cloth और filter paper जो सक करता है दोस्तों absorption करता है अब यहां पर जो rusting के अंदर the process of rusting of iron is called corrosion corrosion is a chemical change as the formation of iron oxide is an irreversible process जो rusting है is a redox reaction होता है whereby oxygen acts as the oxidizing agent iron acts as the reducing agent है दोस्तों तो यहां पर पता होना जरूरी है rusting क्या होता है यह एक oxidation process है absorption क्या होता है is a mass transfer process that is a phenomenon of absorption of gases and solutes by solid or liquid surfaces this is what exactly absorption अगला important है दोस्तों a substance which can be drawn into a wire is called as कोई भी substance को एक wire के तरह drawn करने वाली जो process को हम ductility कहते हैं normally ductility जो अपनी ornaments होते हैं वो किसम का ductility process है malleability यानि जो कि that the material can be hammered into very thin sheets by without breaking जो कि shapes बनाते हैं जैसे कि hammer हो गया साथ में हम लोग जितने भी sheets हो गये हैं उसको हम malleability कहते हैं बाकी flexibility आप जानते हैं rubber band किस तरह flexible है pliable यानि easy to bend जल्दी bend हो जाता है अगला देखिए दोस्तों which of the following is not radioactive यहाँ पर जिर्कोनियम है जो radioactive नहीं है हमने अलड़े इस question को discuss किया है polonium जो है is an alpha emitter and is used as an alpha particle source in the form of a thin film on stainless steel disc जिसको हम जिर्कोनियम कहते हैं दोस्तों यह बहुत ही important है यहाँ जो polonium है एक किसम का alpha matter है इसका जो कौन सा यहाँ पर radioactive नहीं है uranium, radium और polonium अगर यह तीनों radioactive elements है पर जिर्कोनियम नहीं है बहुत ही important है दोस्तों lightest atom के बारे में पूछा जा रहा है सभी जानते हैं helium जो है non-combustible light element है boron, normally soap के अंदर इस्तमाल करते हैं lithium, lightest metal कह सकते हो अगर element की बात करें hydrogen है दोस्तों lightest atom या element और यह atomic number 1 है दोस्तो 75% of the universe universe के अंदर आपको देखने को मिलेगा और it has an average atomic weight of 1.0079 atomic mass unit making it lightest element आप से पूछा जाए क्या atomic weight है इसका 1.079 atomic mass unit है दोस्तों बहुत ही important है अगला यह body address may have which of the following कोई भी वस्तो अगर rest पे है तो उसके अंदर speed है नहीं है momentum है नहीं है क्योंकि velocity नहीं तो कहां से होगी velocity है नहीं है तो यहाँ पे उसका अपना खुद का energy होता है अगर एक water tank है जिसके अंदर पानी टला है उसके अंदर store है तो potential energy आपको देखने को मिलेगा अगर पानी एक साथ छोड़ देंगे pipe के अंदर velocity आपको देखने को मिलेगा तब वहाँ पे kinetic energy मिलेगा पर stored water tank के अंदर आपको potential energy ही रहेगा और यहाँ पे देखा जाए body a trust may possess potential energy due to its height or other reason when a body is a trust it cannot have kinetic energy and momentum because kinetic energy is with the motion and momentum is defined as a product of mass and velocity जो की बहुत ही important है दोस्तो अब आता है on which factor buoyancy doesn't depend for a given body यहाँ पे देखिए ऐसा कौन सा factor है buoyancy doesn't depend upon on a given factor यहाँ पे speed को कोई मतलब नहीं है पर weight पे depend करता है density और जो कि हम लोग समंदर की पानी से river की पानी में चले जाए जहाज की जो मात्रा है वो काफी अंदर चले जाता है क्योंकि समंदर से जो river water के अंदर density कम रहता है जितने ज्यादा density उतना ज्यादा उपर रहेगा जहाज जब जहाज समंदर से नदी में जाएगा तो थोड़ा अंदर चले जाएगा इसलिए हम लोग इंडिन नेवी में क्या करते हैं हम लोग सिधा जितने भी weighted items है जहाज की level चिक करते हैं वो पूरा निकाल के जाने के कोशिश करते हैं अगर आपको लग रहा है कि कुछ ट्रेडा है तो आपको maximum चीज़े dump करना पड़ेगा जो भी weighted है इसलिए हम लोग कहीं भी operation deployment के लिए जाते हैं तो जो हलके जहाज रख के लेके जाते है वहाँ वरना जहाज डूब सकता है अगला देखिए volume भी काफी matter करता है speed का कोई matter नहीं करता law of buoyancy argumentus ने दिया है दोस्तो buoyant force depends on the mass of the object, the weight of the object and its density also the buoyant force depends on the volume of the liquid displaced यहाँ देखिए chemical formula of ethanol ethanol chemical formula पूछा जा रहा है C216 वो है दोस्तो यह है ethanol का युद्ध अभ्याज जो military exercise होता है इंडिया और अमेरिकी की बीच में यह military exercise होता है दोस्तो अगला यहाँ पर tsunami grows in height when they reach shallow water सभी जानते हैं समंदर के अंदर जब tsunami आता है जितने भी जहाज है वो समंदर में चले जाते हैं पर यहाँ पर अगर देखा जाए जो tsunami जो wave है वो समंदर में कम रहेगा जब shallow water यानि जहाँ depth कम है किनारे में जितने बीचे से वहाँ बेचे से वहाँ बेचे कम होता है इसलिए यह काफी height उड़ता है जितने भी बीचे से में आफ़त मचा देते हैं यहाँ देखिए इतनल एक organic chemical compound है it is a simple alcohol with the chemical formula C2H6 वो है दोस्तो इतनल का जो international date line है is at normally 180 degrees north-south longitude कह सकते हैं जो international date line है अब यहाँ देखिएगा जो international date line है 1884 में इसको draw किया गया passes through the mid-pacific ocean and roughly follows 180 degrees longitude north-south line on the earth it is located halfway around the world from the prime meridian the zero degree longitude established in Greenwich, England 1852 so international date line है यहाँ पे देखा जाए so यहाँ पे zero degree Greenwich 1852 में draw किया गया है लेकिन international date line जो है 1884 1884 में इसको establish किया है दोस्तों जो एक 180 degree north-south longitude कह सकते हैं उपर से लेकिन नीचे तक 180 degree होता है जिसके हम लोग एक rotation मारते हैं तो 360 degrees होता है ठीक उसी तरह यहाँ पे आप कह सकते हैं zero degree जो है Greenwich में जो कि लंदन में आप देख सकते हो chief secretary of the states head कोन है जो कि public services कह सकते हैं chief secretary of the state heads बहुत ही important है दोस्तों so यहाँ पे देखा जाए chief secretary's are members of the Indian administrative service who are the administrative head of state government है दोस्तों so यहाँ पे जो भी chief secretary's है आये इस लोग है वो they are administrative head of state governments यहाँ पे पूछा गया है chief secretary of state heads क्या है जो कि public services है दोस्तों अगला important which is the first feature film made in Hindi ऐसे कौन सा movie है सबसे पहला feature film है जो इंदी में बनाया राजा हरिष्चंद्र आपको पता होना जरूरी है दादा साहब फाल के आवाड जो भी दिया जाता है यह राजा हरिष्चंद्र movie direct किया था उसने सबसे पहला अलम अरा ornament of the world इसका मतलब होता है 1931 में इंडियन हिंदुस्तानी language historical fantasy film है दोस्तो और produced by अर्देशिर इरानी देवदा सभी जानते हैं 2002 में इंडियन हिंदी language epic romantic drama film डिरेक्टेड बाइ संजय लिलाब बनसाली इसको शारुकान इसका actor है दोस्तो और देख सकते हो उसमें heroine जो है आईश्वरे राय और मादूरी दिक्षित है दोस्तो जो आपको पता होना ज़रूरी है और Mother India ऐसा movie निकाला है जो की काफी important movie है नर्गीजद जिसका काफी important actress है संजदित की मदर है समझोता जो express है ये Atari और Lahore के बीच में समझोता रायल आप देख सकते हो दिल्ली और Lahore बस जो officially इसको integrate किया है वो है सदा एशरद सदा एशरद ये जो बस है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ये जाता है दिल्ली और लाहोर के बीच में ये बस चलती है सो बहुत ही important है दोस्तों समझोता जो express है लाहोर और Atari इस जगा आप देख सकते हो सियाची ने एक किसम का glacier है दोस्तों सभी जानते है अनाई मोडी सौध इंडिया में सबसे highest mountain river में देखा जाए सबसे लंबी गंगा रिवर है दोस्तों लूनी रिवर जो की saltest river in India और यहाँ पर largest valley की बात करें kangra valley जो की हिमाचल में आप देख सकते हैं काफी important सवाल है दोस्तों आप से पूछाएगा largest valley को इनसा है kangra valley जो की हिमाचल में है या ऐसा पूछा जाएगा कि जो kangra valley सबसे largest है यह किस state के अंदर है तो आपको बता ना हिमाचल प्रदेश पीर पंजाल railway tunnel जो है जिसको हम जम्मू कैश्मीर चैनल भी जानते हैं longest tunnel है दोस्तों 11 km का है और जिसको हम पीर पंजाल भी कहते हैं runs through the Himalayas बहुत ही important है दोस्तों अब बात आता है दोस्तों the place where the chromatids are joined together ऐसे कौन सी जगह है जहां पे chromatids are joined together you will see like this वो join हो जाते हैं जिसको हम centromary कहते हैं और यहां पे sister chromatids are pairs of identical copies of DNA joined at a point called centromary इस point को हम लोग क्या कहते हैं centromary कहते हैं दोस्तों अब बात आता है दोस्तों nucleus helps in protein synthesis and production of the ribosome in the cells क्या help करता है nucleus help करता है in protein synthesis and production of the ribosome in the cells बागे cell wall सिर्फ plant में देखने को मिलता है animal में नहीं है और nucleus तो आप सभी जानते हैं center होता है elements of a group of periodic table जिनके अंदर have similar chemical properties देखने को मिलेगा और यहां पे देखिए chemical elements have atoms with identical valence electron counts and identical valence vacancy counts बहुत ही important है the elements in a given group possesses similar electronic configuration as the number of electrons in the respective automost shells is the same so they have similar physical and chemical properties बहुत ही important है दोस्तों similar electronic configuration देखने को मिलेगा और यहां पे जो elements है periodic table को बताने वाला atomic weight के साब से जो भी है और दिमित्री मेंडलीफ है दोस्तों और विलियम रामजे सभी जानते हैं विलियम रामजे कौन है विलियम रामजे जो की periodic table के अंदर जितने भी zero violence या inert gases से जिनको उन्होंने formulate किया है अगला which one among the following is the fastest Indian supercomputer recently developed by ISRO अभी यहां पे पूछा जा रहा है हैसे कौन सा है जो की ISRO ने fastest supercomputer develop किया है वो है SEGA 220 अगर पूछा जाये PARAM 8000 जो की यह 5G flops इतना fastest है और यह C-DAC ने बनाया C-DAC यहने Center for Development of Advanced Computing ने इसको बनाया दोस्तों बहुत ही important है अगला देखिए which are the following enters the human body through skin ऐसे कौन सा चीज़े जो skin के तरू यह enter होता है जो की आपको पता होना ज़रूरी है यह है हुकवाम यह हुकवाम है यह आप देख सकते हो can enter the body through any part that comes in contact with the infected soil although most often they penetrate the skin of the feet in the body they travel through the lungs to the intestine where they will grow into adults देखिए आपका पाउं से भी वो अंदर चले जाता है और आपका सीधा lungs के तरू intestine में जाके आपका वहाँ पे काफी बड़ा हो जाता है हुकवाम इतना खतरनाक है आपसे पूछा जाएगा कौन सा पाउं के तरू जा सकता है तो आपको damage करता है जो की हुकवाम है दोस्तो ऐसा कौन सा substance है has the highest heat capacity पानिक जो है सबसे जादा heat capacity आप देख सकते हो water has the highest heat capacity of any liquid और जिनका 4.184 joules देख सकते हैं जो की steam के अंदर सबसे लोएस heat capacity देख सकते हो 0.47 calorie than water and heats much more than water for the same time of heating अगला the food which gives an athlete to an instant energy ऐसे कौन सा food है जो की athlete को instant energy देता है वो है glucose है दोस्तो बाकी आप जानते हैं carbohydrates जो की काफी essential as the most immediate and efficient fuel to the muscles और protein digestion starts in the stomach जो की protein digestion जो है सभी जानते हैं it starts in the stomach enzyme एक किसम का protein है दोस्तो और normally सबसे ज़्यादा protein जो है fish के अंदर देखने को मिलता है और hair, fingernails, hooves they are all made of what? proteins rich source of protein क्या है दोस्तो soybean के अंदर आप देख सकते हो protein present in the skin जो की सबसे important है यहाँ protein पूछा जारा skin के अंदर keratin होता है अगर किस color of the skin अगर ज़्यादा melanin है तो color of the skin black रहेगा कम melanin है तो वो white रहे जागा अब यहाँ पे जो instant energy अतलेट को ज़े देता है वो glucose है दोस्तो अब बात आता है singing bird of India कोयल यानि कुकु singing bird है दोस्तो she brings us good tidings she tells us no lies normally hornbill festival hornbill एक पक्षी है जो कि नागलैंड में काफी famous है और यहाँ पे parrot तो आप सभी जानते हैं और यह बढ़गी भी कहते हैं parakeet an excellent talking bird भी कह सकते हो यहाँ पे जो singing bird है यह kukoo है talking bird है, parrot है nightingale of India किसको कहते हैं Sarojini Naidu hummingbird जो कि smallest होता है और it can fly backwards also बहुत ही important है अगला, the component in human beings that doesn't change with their age ऐसे कुन से component है human being के अंदर जो change नहीं होता है age के साथ वो है DNA यहाँ deoxyribonucleic acid अब बात आता है दोस्तो कितने भी साल हो जाए DNA कभी बदलता नहीं है पर board density अगर कम हो जाता है आपको osteoporosis हो जाता है जिसके अंदर पूरा उसका flexible हो जाता बोन तूड जाता है और यहाँ पर देखिएगा recombinant DNA technology एक ऐसा एक technology है जो कि breaking of two DNA डॉक्टर लालजी सिंग DNA lab हाइदराबाद जो कि another चंडीगड में है दो इस तरह का DNA technology related है एक हाइदराबाद में है लालजी सिंग DNA lab और दूसरा चंडीगड में है और hepatitis B caused by DNA virus that is HBV कहते है genetic mutation जो अकर होता है वो DNA के अंदर अकर होता genetic mutation आप से पूचा जाएगा genetic mutation occurs in that is DNA the technique was helped to solve many mysteries involving murders robberies and rapes जोसको हम DNA fingerprinting कहते है बहुत ही important दोस्तो आप मुझे comment section में बताएंगे dactylography क्या होता है dactylography इसका मतलब मुझे comment section में बताएगा अगला the speed of the ship measure करने के लिए किस में measure करते हैं जो कि speed of the ship बहुत ही important है दोस्तो जहाज की जो speed है वो measure करते हैं knots के अंदर अगर वो distance जो कि sea distance measure करनी है nautical miles में measure करते हैं 30 knots, 40 knots करके कहते हैं जितना fast जाज जाएगा उतना जादा knots रहेगा volts जो कि potential difference ohm, resistance है दोस्तो अब आप लोगों को confusion मिलेगा nautical mile और knots में nautical mile इक distance के लिए होता है knots, speed of the ship sound travels less speed in air fast in steel sound का जो speed है यहाँ पर देखिएगा steel के अंदर 5-1-3-0 meter per second आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा और normally 332 meter per second होता है जोकि अटमा स्पेर में हवा में animometer wind speed measure करनी के लिए होता है speedometer या odometer speed of the velocity of the vehicle tachometer evolution measure करनी के लिए aeroplane speed measure करनी के लिए इस्तमाल करते हैं ऐसे कौन सी आर्गान के अंदर gallbladder is located normally यह liver के पीछे चुपा रहता है gallbladder is a small post that sits just under the liver the gallbladder stores bile produced by the liver अब यहाँ पर देखिए सबसे बड़ा gland liver है दोस्तों अगर सबसे बड़ा endocrine gland बोलता है pancreas kidney purify करता है blood को small intestine के अंदर digestion आपको देखने को मिलेगा अब बात आता है दोस्तों musketo causing dingo fever bite during daytime so यहाँ पर जो dingo fever होता है आप सभी जानते हैं यह एक musketo काटता है daytime के अंदर these musketos are active mostly two hours after sunrise and several hours before sunset hence they primarily bite during the day it is aegypti musketo वो होता है that can bite you without being noticed as they approach from behind and bites on the ankles and elbows very important दोस्तों so it is aegypti जो मच्छर है यह daytime में आप देख सकते हो और female annapolis आप जानते हैं जो की malarial एक मच्छर है जो की आपको काटने से malaria हो जाता है अब internal combustion engine बहुत ही important है दोस्तों it is used in normally rockets के अंदर इस्तमाल करते हैं jet aeroplanes के अंदर automobiles के अंदर सभी के अंदर internal combustion engine का इस्तमाल करते हैं और they are the most broadly applied and widely used power generating devices currently in existence examples include gasoline engines diesel engines gas turbine engines and rocket propulsion system जिसकी vehicles के अंदर boats के अंदर ships के अंदर airplanes के अंदर सभी के अंदर आपको देखने को मिलेगा drugs which help the body to fight infections ऐसा कौन सी drug है जो की आपको help करता है to fight against infection जो की anti-pertics है दोस्तो जो की infection से आपको बचाता है और बाकी आँपे anti-hypertensive क्या है hypertensive यानि आपको ऐसा drug है दोस्तो जो की hypertension को कम करने के लिए anti-depressant को यानि जो की आपको anxiety या depression इन सब को कम करने के लिए anti-depressant का medicine लेना पड़ता है अब यहाँ देखिएगा fight infection बोल रहा है तो antibiotics है दोस्तो pencillin और ampicillin ये सब antibiotics है अलेक्जन्डर फ्रेमिंग ने खोज किया था और यहाँ पे analgesic जो की parasitmol होता है यह किसम के analgesic है दोस्तो the effect of antibiotic in a patient inhibits or prevent growth of bacteria यही main important चीज़ है दोस्तो which mirror shows lateral inversion of light ऐसा कौन सा mirror है जो की lateral inversion of light देखने को मिलेगा वो है plane mirror अब यहाँ देखा जाए lateral inversion takes place in plane mirror as well as in a spherical mirror the plane mirror and convex mirror always forms virtual image and the concave mirror form virtual image when the object is placed between pole and principal focus जो यहाँ पे जो की lateral inversion plane mirror के अंदर देखने को मिलता है the retina में जो की real and inverted देखने को मिलता है what is the electric charge of a neutron जो की electric charge एकदम 0 होता है और proton का positive 1 होता है और 1.66 into 22 the power of minus 24 grams इसका one atomic mass unit है दोस्तो proton positive charge carry करता है जो electron जो की negative charge carry करता है red ball लाल क्यों दिखता है क्योंकि वो reflect करता है red को it contains colorants that absorb all of the colors of light except red the red light bounces back of the ball and back into our eyes causing us to perceive the ball as red that means the ball is actually all of the other colors present in the light source except red इसलिए हम लोग जब लाल रंग गिरता है तो same time reflect करता है geostationary satellite क्या होता है यह move करता है ahead of the earth साथ-साथ behind भी आता है moves along the earth जिसको हम geostationary कहते हैं यह geostationary और geosynchronous में क्या अंतर है synchronous यानी यहीं रहेगा ऐसे गूमता रहेगा stationary में क्या होता है दर्ती के साथ-साथ वो भी ऐसे movement होता है कहने के मतलब अगर दर्ती ऐसे गूम रहा है तो वो भी ऐसे गूमेगा यह geostationary यानी ऐसे-ऐसे movement होता रहेगा साथ में तो यह साथ-साथ आगे भी आता है पीछे भी आता है और साथ में गूमता रहता है और बात आता है दोस्तो यहां पर geostationary satellite is an earth orbiting satellite है जो की 35,800 km दूर में आप देखने को मिलता है it revolves in the same direction of the earth जो की west to east revolve करता है जो TV waves है जिनको हम radio waves के नाम पर जाना जाते हैं और यहां पर जो ultraviolet rays है जो ozone layer को काट के अपना सवसूरद से आते हैं radio waves are a type of electromagnetic radiation best known for their use in communication technology such as television, mobile phone and radios जहां पर radio waves का इस्तमाल करते हैं cosmic rays काफी high energy protons है दोस्तो and atomic nuclei that move through space at nearly the speed of light आप देख सकते हो cosmic rays के अंदर अब बात आता है which of the following is the softest यहां पर aluminium जो है काफी softest है sodium जो एक metal है दोस्तो iron जंग लग जाता है lithium lightest metal है यहां पर sodium tetra borate decahydrate यह किसम का borax कह सकते हैं sodium chloride नमक rock salt जिसको हम brain या salt भी कहते हैं sodium hydroxide यानि caustic soda होता है sodium nitrate जो की चली salt peter कह सकते हो sodium sulphate decahydrate जो की यहन्ये SO4 10H2O जिसको हम गवर salt के नाबे भी जाना जाते हैं ऐसा कौन सा mammal है which is intelligent बहुत ही important question है दोस्तो dolphin है जो की काफी intelligent mammal है बाकि duck build platypus अंडे देता है एक ऐसा mammal है जो की पानी के अंदर देखने को मिलेगा और इसका duck build platypus का recently एक पार्क भी open किया गया है कौन सा देश में आप मुझे comment करके बता सकते हैं bat एक किसम का flying mammal है blue whale सबसे बड़ा mammal है दोस्तो बाकि उल्लू तो आप जानते है 180 degrees गूमता है अपना मुंडी और compound ice जो की ant में होता है अपना compound ice से पीछे भी देख सकती है GT hummingbird जो की fly करता है backwards और smallest bird है emo bird जो की ostrich से चोड़ा चोटा होता है kingfisher भी आप जानते हैं falcon fastest bird है so maximum हमने 40 question discuss किया है I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा जितने भी सवाल हम discuss कर रहे हैं काफी important है दोस्तो I hope this will help you a lot अगर आपको doubt है तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं ताकि तुमारी doubts clear कर सको have a good day have a great life